कि जो हर तरफ भगवान के दर्शन कर रहा है अपने हर कारे में भगवान के दर्शन कर रहा है अपनी हर सेवा में नाराइण के दर्शन कर रहा है केवल वही इश्वर के धाम में जाने का अधिकारी है उनसे मिलने का अधिकारी है उनके साथ नरत्य करने का अधिकारी है उनका प्रेम प्राप्त करने का अधिकारी है महारास में हरे किसी को प्रवेश नहीं मिला था महारास में केवल वही जा पाया जिसकी अनुमती राधा जी ने दी थी क्योंकि बिना उनकी इच्छा के अप ईश्वर के तो पास भटक नहीं सकते भटकने की कह रहा हूं पहुंचने की तो बात अलग है मन से भी नहीं जा सकते और यहां तो सा सरीर गोपिया कृष्ण के साथ निर्ट कर रही है सा सरीर यह बहुत बड़ी इस्तिती है उची से भी बहुत उची इस्तिती है कोई एक दो धारण है पूरे सास्त्रों में जो सा सरीर वेकुंट चले गए एक दो धारण है जो सा सरीर वेकुंट गए राम के पिता दसरत किष्ण के पिता वशुदेव नंद बाबा ये नहीं गए ससरी इनको वो वो लेवल इनका भी नहीं था जनके घर ईश्वन ने जन्म लिया ये कोई बहुत उची इस्तिती है जहां गोपिया किष्ण के साथ निर्टे कर रही है बहुत हाई लेवल की पुजिशन है मैं कैसे रस रास ही गाऊ स्री राधिका श्याम की प्यारी क्रपा बास ब्रज में पाऊ भगवान की क्रपा के बिना ब्रज में प्रवेश नहीं है महारास की तो बाच हो कहाए ब्रज में आप नहीं आ सकते उसकी एहतुकी कृपा के बिना अन्यकों ग्रंत चिक-चिक के बाद कह रहे हैं रिशी मुनी महापुरुष लिखके छोड़ गए भागवत अग यदी तो भागवत स्वेम स्री कृष्ण है यदी तो ये भागवत जी कृष्ण है तो इसमें भी तो ये लिखा है कि इसमें एंट्री नहीं है आपकी बिना इश्वर की इच्छा के तो महाराश्ट बहुत उची इस्तिती है कि वो हर समय कृष्ण में अपना चित्ट दे के बैठी है उन्हें जरादी ये भाग नहीं है कि हमारी इस्तिती क्या है क्या हम किसी की पतनी है क्या हम किसी की मा है हमारा कोई कुल गोत ना अन्यत्र सर्वत्र स्री कृष्ण एक दृष्टी हर जगे जब आप एक ही इस पर पे नारेण के दर्शन कर रहे हैं तब आप महाराज में प्रवेश करेंगे तब आप बैकॉंठी जाएंगे यदि तो आपने अपने सोच को अपने बिचार को कहीं हिस्सों में बांट रखा ह है कि मेरा मन ये बेटे का है मेरा मन ये क्रंथ का है मेरा मन ये मेरी विद्वता के एहिंकार का है मेरा मन ये मेरे कपड़ों का है मेरा मन मेरा ये गीत संगीत का है मेरी रचना का है तो फिर आप वहां प्रवेश नहीं कर पाएंगे और ऐसा नहीं है कि ये थोड़ा सा आ जाए कि कोई बात नहीं थोड़ा सा नहीं एक खड़ के लिए भी इश्वर के अरावा दूसरी बात आई तो आप जीवन में सिर्फ एक ही प्रश्म कर पाएंगे कि भगवान है कि नहीं है ये भगवान भगवान होता है ये पहला प्रश्ण है जीव का कि वो कभी निश्चे नहीं कर पाता कि असल में ईश्वर है कि नहीं है आरादना कर रहे हैं माला कर रहे हैं प्रतिक्षणा कर रहे हैं परमार्थ ले लिया लेकिन अंदर से नहीं स्विकारा कि इश्वत असल में है के नहीं क्योंकि मानप का सभाव है बिना मिले कैसे समझे और मिलने की इसकी कंडिशन ये है कि एक चाहे पांच मिनेट सिर्फ पांच मिनेट सिर्फ कुछ पल बहुत बड़ी आयू की जरुवत नहीं है बहुत दिनों की आविश्यक्ता नहीं है बहुत बड़े समय की जरुवत नहीं है यदि तुम कुछ पल भी पूरा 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 अपने नारेण में अपने धान लगा दिया तो भीया वो सामने खड़ा मिले उसे हम चले आए थे तो साधना में प्रतिक्षा भी तरहोनी चाहिए जब साधना कर रहे हैं तो प्रतिक्षा हो ये सुदा को जब 80 साल की ये मैया तब कृष्ण मिले साधना प्रतिक्षा भी तो मांगती है ऐसा तो नहीं कि आपने आज सुबह माला की और साम को भगवान जी आने चाहिए साधना प्रतिक्षा मांगती है कई वार तो कई जन्मों की प्रतिक्षा लग जाती है कई वार एक जिवन बहुत छोटा होता है लेकिन फिर आपको मिलता भी उतना बुराठ है जब आप इतना करते है तो वो आप इतना देखे है भगवान पीतारात्री सरदो फुल मल्लिका वीक्षरंतु मनश्चक्रे योग माया मुपाश्टा योग माया मुपाश्टा भगवान ने अपनी योग माया के द्वारा अपने उन सभी भग्द किंकरों को जो अनंत जन्मा से भगवान के अनिव अवतारों के समय वचनवत्व हो गए थे भगवान की कृपा की अहेद की कृपा को उन्हें मिल गई थी उनकी कृपा का एक टूप उन सब को मिल गया था आज वो सब जग्रत हो गए वो जो कहीं दवे कुछने थे कहीं अपनी साधनाओं में लिपन थे कहीं कोटरों में बैठे कहीं अग्यान ताकि एक जीवन में जी रहे थे आज वो बड़ी जोड से अपनी जगे से जग्रत हो गए भगवान ने उन सब के लिए वैकुन्थ बनाया धर्दी पर कि तुम्हें में किवल वैकुन्थ में तुम्हारे प्राण नहीं जाएंगे तुम्हारा अंस नहीं जाएगा तुम सब सरीर वैकुन्थ आओगे और जब तक चाहो यहां रहो और फिर जब अपना यहां धर्दी का अपनी जिम्मेदारी पूरी कर लो तो फिर आजाना भगवान ने वो वैकुन्थ की सुन्दर रात्रियों को वहां बुला लिया वहां सुन्दर पुस्प आ गए जो रितू से विपरीद है नदी अपने योवन पे आ गई ब्रक्ष जिन में कभी पुस्प नहीं होते कांटे के ब्रक्षों में पुस्प आ गई एक खड़ में वहां सुगंद फैल गई मयूर नित्य करने लगे और सुन्दर वैयार वहां चलने चली वसंत की सुन्दर हवा सरद रितू की भीनी भीनी हवा जिसका जैसा मन था किसी को लगा मुझे गर्मी लगे उसे गर्मी लग रही है किसी को लगा मुझे आनंद हो मुझे सीतंता हो उसे सीतंता हो रही है किसी को लगा मुझे सरोवर के किनारे खड़े होना है तो सरोगर के किनारा उसे मिल गया किसी को लगा मैं ब्रक्ष की टहनी पे बैठूंगी तो ब्रक्ष की टहनी उसे मिल गई जिसने जो मन में सोचा मन में उसने सोचा कि हमें भगवान के साथ ब्रक्ष की डाल पे बैठना चाहती हूँ तो उसके लिए बैसा प्रक्ष और वहां की डाल आ गई सरदू फुल मल्लिका भगवान ने मन से सूचा बेड़ू नाद दिया भगवान ने बासरी भूक दी बासरी में जैसे ही प्राण गए जो धनी निकली वो सिर्फ उनको सुनाई दी जो अधिकारी थे तो तो यह कर दो यह कर दो कर दो ने दो कर दो